नमस्कार स्वागत है आपका वेब दुनिया समाचार में बात करते हैं अब तक की बड़ी खबरों की देश द्रोहों के मामले में दियू के पूर्व लेक्चरर गिरफतार दिल्ली विश्व विद्याले के पूर्व लेक्चरर एसार गिलानी को यहां आयुजित उस समारों के संबंद में देश द्रोहों और अन्य आरोपों के तहट गिरफतार किया गया है जिसमें भारत विरोधी नारे लगाये थे पूलिस उपायुक्त जतिन नर्वाल ने कहा कि गिलानी को देर रात करीब तीन बजे संसत मार्ग पूलिस थाने में गिरफतार किया गया उन्हें गिरफतार किया जाने के बाद चिकित सकीय जांच के लिए आरेमल अस्पताल ले जाया गया इस पीच दिल्ली की एक अदालत ने राष्ट विरोधी कारिकरम के संबंध में देश द्रोह और अपराधिक साज़िश के मामले में गिरफतार जे एन्यू छातर संग के अध्यक्ष कनहिया कुमार की पुलिस हिरासत दो दिन के लिए बढ़ा दी है ब्रिटिश वेबसाइट का खुलासा टोक्यो के मंदिर में कैसे पहुँची नीता जी की अस्थियां नीता जी सुभाष चंद्र बोस के अंतिम दिनों के कालकरम के सम्मत में ब्रिटेन में तयार एक वेबसाइट ने इस बात का ब्यूरा जारी किया कि स्वतंत्रता सिनानी के अवशेष टोक्यो के एक मंदिर में कैसे लाए गए और वहीं वे संरक्षित रखे हुए हैं वेबसाइट ने ताइपे से उनके अवशेष जापान की राज़धानी में रैंकोजी मंदिर में लाने का ब्यूरा दिया है इस वेबसाइट ने पहले बताया था कि 18 अगस्त 1945 को विमान तुर्गटना के फलसुरूप नेता जी की मृत्यू हो गई थी सीरिया में पाँच अस्पतालों पर मिसाइल हमले 50 की मौत सीरिया के अलिपों में सुमवार को कम से कम पाँच अस्पतालों और दो स्कूलों पर किये गए मिसाइल हमले में बच्चों सही तकरीबन 50 नागरिकों की मौत हो गई सीरिया में बृटेन स्थित निगरानी संस्था सीरियन अब्सरवेटरी फॉर हुमन राइट्स ने कहा कि ऐसी आशंका है कि ये छापे मारी रूसी युद्व विमानु द्वारा की गई है